हालो दोस्तों, once again, welcome back to my youtube channel और आज आपके लिए मैं बहुत important एक topic लेकर आया हूँ जिसमें मैं आपको बताऊँगा कि आपको pot selection कैसे करनी है अपने plants के लिए और मुझसे काफी सारे लोगों ने comment section में पूछा है कि आप कौन से size का pot अपने winter season plants के लिए use कर रहे हो और कैसे आप उसको maintain करते हो यहाँ पे आप दोस्तों देख सारे तो हैं मैंने सभी जो sizes के सभी pots रखे हैं और सभी में winter seasonal ही लगाए हूँ है जो winter में flowering करते हैं और इनका जो life span होता है वो maximum six months का होता है और उसके बाद यह मरने लग जाते हैं यहाँ पे पहले मैं आपको दिखाना चाहतूं चाहिए मैंने कोई भी size का pot choose किया पर सभी में जो growth है बहुत अच्छे से हो रही है सभी की जो roots से आप अंदाजा लगा सकते हैं इनमें कोई भी problem नहीं हो रही है और सभी में जो growth की science है वो positive है और इसके लिए आपको मैं सबसे पहले यही चीज़ बताना चाहूंगा soil media पे ज्यारा focus करें ना के pot selection पे आपको कौन सा pot choose करना चाहिए जितना अच्छा आपका soil media होगा उतना अच्छा आपके pot जो plants हैं वो ज्यारा अच्छे से grow करेंगे और मैं कौन सा pot choose करता हूँ उसमें मैं सबसे ज़्यारा seven inches के pot अपने winter season plants के लिए use करता हूँ क्योंकि उनमें बहुता दोस्तों बहुत ही आइडल तरीके से grow करता है यहाँ पे अब सभी जो plants देख सकते हैं चाहे calendula है चाहे petunia है चाहे marigold है सबी में जो seven inches के pot वो use किये गए हैं और इसके अलावा दोस्तों मुझसे ये भी पूछा जाता है कि pot selection में आपको clay pot जूज करना चाहिए या plastic pot या फिर thermoform pot दोस्तों जो winter season है उसमें मैंने जब तक देखा है कि जो clay pot होता है वो भी अच्छे से perform करता है as usual winter season में plastic pot भी perform करता है और thermoform pot भी क्योंकि intensity इतनी जारा sunlight की नहीं हो कि वो आपके plants के जो roots हैं उनको effect कर सके इसलिए winter season में आप कोई भी pot यूज कर सकते हो अगर आपके पास है ability के आप clay pots purchase करें तो आप वो सबसे ज़्यारा best रहेगा purchase करें उसके बाद आप plastic pot भी चूज कर सकते हो अगर आपको कोई problem नहीं है plastic यूज करने में इसके लिए वो आप पे depend करता है कि आप कौन सा grow करते हो पर हाँ summer में ये चीज़ें बहुत ज़्यारा effect करती है आपके पादे को क्यूंकि उसमें roots हैं उनको बहुत ज़्यारा difficulty होती है ग्रो करने में अगर आप उसको plastic pot में लगाते हो और mostly अगर आप black color का pot यूज करते हो उसमें आपका पादा comparatively दूसरे plants के बहुत कम grow होता है क्यूंकि उसमें intensity ज़्यारा होती है और जो sunlight ज़्यारा effect करती है आपके पादे की roots को पर यहां पे आप देख साथे सभी thermopharm pots में लगाए हुआ हैं जो मैंने nursery बे purchase किया है और सभ अगर आप बड़े pot यूज करोगे उसमें आपको मिटी ज्यादा लगीगी और आपकी मेहनत भी ज्यादा लगीगी और फिर भी grow तो ऐसी ही होगी चाहिए आप बड़े pot में यूज करें grow करें इनको पर उससे ज्यारा बैतर है कि आप 7 इंचिस के छोटे pot यूज करें क्यो उस situation में मेरे पास 8 इंचिस से 10 इंचिस के pot रखे हुए होते हैं जिसमें मैं एक या दो plants इकठे लगा देता हूँ और उनको भी लगाने के लिए दोस्तों आपको ये देखना चाहिए हो उनको हमेशन center में ना लगाए उनको corners में लगाए यहाँ पे आप देख साते हो इस छोटा रहता है और इतनी जारा space नहीं होती उन plants के according हम 8 इंचिस के pot में दो पौदे लगा सकते हैं 8 इंचिस के pot में जो दोस्तों आप एक पौदा लगाना चाहिए वो है डेलिया का plant क्योंकि डेलिया का plant है दोस्तों उसमें जो roots होती है वो इतनी जारा थिन नहीं होती है इसके लिए उसको 8 इंचिस का pot ही देना चाहिए अगर आप उससे छोटा pot दोगे उसके साथ क्या होगा एक तो उसका जो बड़े वाले डेली होता है आपको पता होगा उसका जो वेट होता है बहुत जादा होता है जब भी हमारे आप एक बारिश आती है जा बहुत ज़ चोटे ब्लांट्स हैं पैंजी हैं उनको अगर आप एक लगाना चाहो उसमें आप 6 इंचिस का pot यूज करें और और कभी कबार दोस्तों हमारे यहां पे काफी सारे व्यूर्स के पास इतने बड़े वाट्स भी नहीं होते इसके लिए मैं आपको एक नॉर्मल चीज बताता हूं 5 से 8 इंचिस के pot में आप कोई भी सीजनल पौदा लगाएं तो आपको बहुत बढ़ी आतारीके से ग्रो होगा और यहां पे आप देख साथ हो यह वाले पौदे हैं यह सभी मैंने छोटे pot में भी लगाए हूं फिर भी अच्छे से ग्रो कर रहे हैं और इससे सबसे ब क्योंकि वहां पे आप देख सकते हैं वह एक ही soil बार बार नहीं यूज़ करते हैं क्योंकि उनके जो plants है वो cell होते रहते हैं हमारे यहां पे इतनी जारा soil लेकर आना मुश्किल है नहीं इसके लिए उनके जो growth है comparatively हमारे plants के according बहुत जारा growth होती है क्योंकि उनकी जो नए soil होती है नई soil में जो पौद है वो भी ज्यारा अपनी ability create करता है उसमें nutrition लेने की इसके लिए वह effect आ जाता है तो दोस्तों यही चीज होती है 5-10 इंचिस में आप कोई भी पौद में प्लांट में जो pot requirement आप ले सकते हैं पर फिर भी मैंने आपको बताए अगर आप new pot selection करना जाते तो आप 7-10 अगर आपके पास नहीं है तो यह चीज नहीं कि आप नहीं grow कर सकते यह आप 5-8 इंचिस में कोई भी पौद आफ सीजनल बहुत अच्छे से grow कर सकते हो pot selection में दोस्तों जो आप देख सकते हैं सभी मैंने आपको pot दिखा दिये हैं basically जो मैं use करता हूं और इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं जो मेरे पौदियां उनकी growth कैसे हो रही है हमेशा मैं यही आपको कहता हूं जो मेरा experience होता है उसके according में आपको चीजे बताता हूं रखनी है उसके साथ आपका जो पौदा बहुत अच्छी से ग्रो होगा और जो मैंने आपको बताया जैसे डेलिया का पौदा हो गया उसमें थोड़ा सा जैसे प्लांट्स हैं वो जारा है भी हो जाते हैं उसके लिए आप 8-10 इंचिस का pot एक प्लांट के लिए चूज करें वैसे दूसरे नॉर्मरी सभी winter seasonal से इसमें ग्रो अच्छे से होते हैं आप marigolds भी देख सकते हैं हर एक में मैंने एक एक पौदा लगाया 7 इंचिस के इसमें marigolds भी बहुत अच्छे से ग्रो कर रहे हैं तो ideal pot अगर आप new purchase करना चाहते हैं तो 7 इंचिस अगर आपके पास घ प्लांट है वो भी आप अच्छे से लगा सकते हैं सिर्फ soil preparation है soil है वो अच्छी रखे इतनी जारा पुरानी ना हो और आपके नॉर्मली उसमें जो पौदें अच्छे से सर्वाइव कर सकें आपको यह वीडियो पसंद आई होगी आपको नॉर्मली सभी चीज़ें क्लियर होगी होगी कि कैसे हमें अपने पॉट्स को रखना है कौन सा पॉर्ट ज्यारा बहते रहता है और कौन सा पॉर्ट आपको न्यू लेकर आना चाहिए सब्सक्राइब यूट्यूब चैनल और मोर अप्टेशन यूज आल्सो क्लिक बैल एकन थैंक यू